आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि पटना हाईकोर्ट से चौरानवे हज़ार शिक्षक नियोजन को लेकर के रास्ता साफ होने के बाद दिव्यांगजनों को जो पंद्रह दिनों को आवेदन करने का जो मौका दिया है, इसमें क्या दिसंबर CTET या जनवरी 2021 में जो CTET Pass अभ्यर्थी वे भी आवेदन कर सकते हैं या फिर रोस्टर क्या अलग से फिर से जारी होगा। आप सभी अभ्यर्थियों को बता दें, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो है एडवोकेट प्रिंस कुमार मिश्रा का इन्होंने जो है अपना स्टेटमेंट दिया है कि जो भी दिव्यांगजन है उनको पंद्रह दिनों के लिए जो है आवेदन करने का पटना हाईकोर्ट से मौका मिला है। सबसे बड़ी बात आपको बता दें, कट ऑफ डेट जो रखा गया है वो तेईस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस अर्थात तेईस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस तक यहाँ पर आप देख सकते हैं डेट रिमेन्स तेईस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस इवन फॉर डिसेबल्ड कैंडिडेट, मतलब दिव्यांगजनों के लिए भी ये कट ऑफ डेट है तेईस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस। अगर कोई भी दिव्यांगजन तेईस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस तक पास है तो वे आवेदन कर सकते हैं और तेईस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस के बाद चाहे वो दिसंबर CTET हो या फिर जनवरी वाले अभ्यर्थी हो, वे आवेदन नहीं कर सकते हैं क्योंकि तेईस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस ही कट ऑफ डेट है। साथ ही आपको बता दें, रोस्टर की बात करें तो आप सभी अभ्यर्थियों को बता दें जो है चार प्रतिशत आप सभी जान रहे हैं कि पहले से ही जो है चार प्रतिशत रोस्टर जो है क्लियर किया गया है, चार प्रतिशत सीट सभी जिलों के द्वारा। और आपने देखा था कि चार प्रतिशत सीट को लेकर के पंद्रह दिनों का अलग से आवेदन भी दिया गया था, लेकिन मेरा मानना है कि अलग से जो है कोई नया रोस्टर जारी नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ जो पहले वाली सीटें हैं उन्हीं सीटों पर इन सभी दिव्यांगजनों से जो भी आवेदन नहीं किए हैं पंद्रह दिनों का उन्हें फिर से मौका दिया जाएगा, लेकिन कोई नया रोस्टर तैयार नहीं होगा। पुराने वाले जो रोस्टर है उसी के आधार पर सिर्फ पंद्रह दिनों का इन अभ्यर्थियों का जो है मौका मिलेगा। कट ऑफ डेट तेईस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस है। फिलहाल आप सभी अभ्यर्थियों को बता दें यहाँ पर कि फिलहाल अभी हाई कोर्ट का जजमेंट जो है ओरल ऑर्डर नहीं आया है, वो आने के बाद क्लियर हो जाएगा सारा चीज़। लेकिन आपको एक बात और बता दें, मेरिट लिस्ट को लेकर के शिक्षा विभाग के द्वारा जो इन दिव्यांगजनों से पंद्रह दिनों का अलग से आवेदन लिया जाएगा, इसमें आपको बता दें विभाग चाहे तो इन दिव्यांगजनों का अलग से एक फाइनल मेरिट लिस्ट जारी कर सकते हैं और जब चयन होगा उस समय जितना सीट है और जिन किसी भी दिव्यांगजन का हाईएस्ट मेरिट है उनके अनुसार उसका चयन कर सकते हैं। लेकिन शिक्षा विभाग के पास एक अलग नियम है, विभाग अपने नियम के अनुसार चल रही है, इसलिए अभी तक जो जो भी ज़िले का मेरिट लिस्ट जारी हुआ इसमें कहीं भी अलग से दिव्यांगजनों का मेरिट लिस्ट जारी नहीं हुआ है, इसलिए ये ज़्यादा उम्मीद है कि शिक्षा विभाग जो है सभी का मेरिट लिस्ट एक साथ तैयार करके जारी करेगा। फिलहाल आप सभी अभ्यर्थी जजमेंट जो ओरल ऑर्डर है इसका वेट कीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं न्यूज़ एटीन बिहार झारखंड ने कहा है कि सवा लाख शिक्षक बहाली का रास्ता साफ। पटना हाईकोर्ट ने जो है चौरानवे हजार शिक्षक इस बहाली प्रक्रिया को जल्द से जल्द कंप्लीट करने का भी आपको बता दें कि आदेश दिया है, लेकिन यहाँ पर ब्लाइंड फेडरेशन की याचिका पर सुनवाई के दौरान दिव्यांग उम्मीदवारों को आवेदन के लिए जो है पंद्रह दिनों का मोहलत दी है। इसके बाद ही चौरानवे हज़ार शिक्षक नियोजन को लेकर के मेरिट लिस्ट जारी होगा और इसी के आधार पर आपकी बहाली होगी। तो ये एक बहुत ही बड़ी खबर कहा जा सकता है। वहीं दूसरी तरफ आप देख सकते हैं शिक्षक बहाली मोर्चा के प्रदेश संयोजक सोनू कुमार सोनी का कहना है कि ब्लाइंड मामले की सुनवाई दिव्यांगों के हित में जो है फैसले खत्म और ईश्वर से प्रार्थना करें कि अब यहाँ से भर्ती में कोई भी नया पेंच ना आए और ना फंसे इसे बहाली की प्रक्रिया देर आए पर दुरुस्त आए, शेष भर्ती प्रक्रिया शीघ्र संपन्न हो, इसकी ईश्वर से कामना करते हैं। वहीं प्राथमिक शिक्षा के निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह ने कहा है कि बी पॉजिटिव बी हैप्पी इस ऑर्डर के आ जाने के बाद। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि ये छात्रों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी आ गई है कि पंद्रह दिनों का एक बार फिर से जो है आवेदन लिया जाएगा और फाइनली पटना हाईकोर्ट से फैसला आ गया है। तो इस अपडेट।